हाय एवरीवन, मैं Ashwin. Vocaboftheday के आज के सेशन में हमने जिस वर्ड को चूज किया है वो वर्ड है Timorous. आइए आगे की स्लाइड में डिटेल में इस वर्ड को स्टडी करते हैं। पहली बात, Timorous इस वर्ड का जो पार्ट ऑफ स्पीच है वो यह है कि ये एक एडजेक्टिव है। आपको हमेशा एक बात याद रखनी चाहिए कि यूजुअली जब कोई वर्ड ओ यू एस पे रुकेगा तो वो एक एडजेक्टिव ही होगा। जैसे कि आप फेमस बोल सकते हैं, सीरियस बोल सकते हैं, क्यूरियस बोल सकते हैं और भी बहुत सारे वर्ड्स बोल सकते हैं। तो Timorous एक एडजेक्टिव है। इसका मीनिंग क्या है? शोइंग नर्वसनेस और लैकिंग कॉन्फिडेंस, मतलब डरा हुआ सा, डरपोक जिसको कहा जा सकता है, जो डर जाए हर चीज पे बहुत जल्दी। लिखा है ना, शोइंग नर्वसनेस, जो नर्वस हो जाए हर बार या जिसमें कॉन्फिडेंस की बहुत सारी कमी है, तो जो डरपोक है या घबरा जाता है उसको Timorous बोलेंगे। याद कैसे करेंगे? बहुत ही सिंपल सा तरीका है। इसी का एक सरल सा वर्ड है टिमिड, सबने पढ़ रखा होगा। Timorous हो सकता है एक नया वर्ड लगे आपको, लेकिन इसी से मिलता जुलता एक बड़ा ही पॉपुलर वर्ड है टिमिड। आप सब जानते हैं कि टिमिड होने का मतलब डरपोक होना होता है। आप टिमिड को Timorous से रिलेट कर लीजिए या Timorous को टिमिड से रिलेट कर लीजिए। देखिए ना, स्पेलिंग बहुत ज्यादा मैच कर रही। हाँ, जो टिमिड है वो Timorous है या जो Timorous है वो टिमिड है, यानी कि डरपोक। अब सिनोनिम्स में कौन-कौन से वर्ड्स आ सकते हैं? शाई है, टिमिड है, शिवरिंग है जो घबराए कांपे, मीक, डिफिडेंट, फियरफुल, हेजिटेंट, एप्रीहेंसिव डरा हुआ, या फेंट हार्टेड कमजोर दिल वाला। अब एंटोनिम्स में वो वर्ड्स आएंगे जहां पे कॉन्फिडेंस दिखेगा, मजबूती दिखेगी, जैसे कि कॉन्फिडेंट ही हो गया, फ्रैंक हो गया, कैंडिड हो गया, बोल्ड हो गया, या अनडेटर्ड हो गया। डेटर का मतलब डराने से होता है, तो अगर कोई अनडेटर्ड है तो वो डरेगा नहीं, उसको डराया नहीं जा सकेगा। ये देखिए दो एग्जाम्पल्स हैं, इनको भी देख लीजिए। First one says the maid servant. Maid servant बोलते हैं किसी नौकरानी को। देखिए सर्वेंट बोलते हैं नौकर को, और अगर महिला नौकर है तो उसे बोलते हैं हम maid servant. Ask her master, देखिए ना तभी तो हर लगा हुआ है, for leave but in timorous voice. नौकरानी ने अपने मालिक से या मालकिन से छुट्टी तो मांगी, लेकिन बहुत ही धीमी आवाज में या डरी डरी सी आवाज में। फिर I am quite allergic to most insect bites. कोई कह रहा है कि अगर मुझे की कोई कीड़ा काट ले तो बहुत सारी एलर्जी मुझे हो जाती है। So I tend to be very timorous. Tend होने का मतलब टेंडेंसी से है कि मैं हैबिचुअली ऐसा हूँ, तो मैं हैबिचुअली बहुत डरा डरा सा रहता हूँ। Even if I see a tiny spider, यहाँ तक कि अगर मुझे एक छोटी सी स्पाइडर भी दिखती तो मैं डर जाता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर इसने काट लिया तो मुझे दुनिया भर की एलर्जी हो जाएगी।
तो ये था आज के सेशन का वर्ड Timorous. आई होप आपको जरूर अच्छा लगा होगा। कैसा लगा मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं आप। नेक्स्ट vocaboftheday के सेशन में आपको कौन सा वर्ड पढ़ना है वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। Thank you so much.